डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम जीवाश्म के बारे में समझेंगे। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने विकास एवं वर्गीकरण से संबंधित समजात और समरूप अंग के बारे में समझा था, उसी प्रकार से यहाँ इस टॉपिक में जीवाश्म के बारे में बताया जा रहा है, जो कि विकास और वर्गीकरण की सहायता में सहायक हैं। यानी कि जीवाश्म इस प्रकार के सबूत है जिससे ये ज्ञात होता है कि जीवों का क्रमिक विकास हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपन। अंगों की संरचना केवल वर्तमान स्पीसीज पर ही नहीं की जा सकती, यानी कि वर्तमान स्पीसीज में जो अंग है वरन उन स्पीसीज भी की जा सकती है जो अब जीवित नहीं है। यानी कि हमारे शरीर के जो अंग है, हो सकता है कि हमारे पूर्वजों में वो इस प्रकार के ना हो या वो अंग अधिक विकसित हों। तो ये सब जानने के लिए हमें हमारे इतिहास में जाना होता है और हमारा इतिहास, हमारे जीवाश्म इसके बारे में ये दर्शाते हैं कि पूर्वज, यानी कि इनसे पहले के जो जीव जंतु थे या मनुष्य के पूर्वज के जो अवशेष मिलते हैं मानव प्रजाति के, उनसे ज्ञात होता है कि मनुष्य का विकास, क्रमिक विकास किस प्रकार से हुआ है। तो चलिए अपन देखते हैं हम कैसे जान पाते हैं कि विलुप्त स्पीसीज कभी अस्तित्व में भी थी। यानी कि बहुत सारी जातियां ऐसी हैं जो पहले हुआ करती थी लेकिन वर्तमान समय में नहीं है, यानी कि वो अब लुप्त हो चुकी हैं। परंतु हमें कैसे पता चलेगा कि वो स्पीसीज पहले हुई थी, वो हमें उसके जीवाश्म से पता चलेगा। यह हम जीवाश्म द्वारा ही जान पाते हैं। चित्र 9.10 को देखिएगा, देखो 9.10 में बहुत सारे चित्र यहाँ दिखाए गए हैं और यहाँ बताया जा रहा है कि जीवाश्म क्या है। ये परिभाषा बनती है, इससे काफी महत्वपूर्ण परिभाषा है कि जीवाश्म क्या है। तो हम पहले इन चित्रों को देख लेते हैं, एक बार देखिएगा। जीवाश्म दिखाया गया है पेड़ का एक तना, कोई एक पेड़ है उसका एक तना है। एक अगला जीवाश्म है अकशेरुकी, यानी कि ओमोनाइट नाम का एक अकशेरुकी जंतु है, उसका जीवाश्म है। इसी प्रकार से एक अकशेरुकी जंतु है जिनका नाम है ट्राइलोबाइट, ट्राइलोबाइट इसके जीवाश्म मिलते हैं, अब यह लुप्त हो चुके हैं। इसी प्रकार से जीवाश्म मछली के जीवाश्म मिले हैं जिसका नाम है नाइटिया, नाइटिया जो मछली है उसके जीवाश्म पाए गए हैं। और डायनासोर का नाम आप सभी ने खूब सुना है, डायनासोर की अस्थियां भी मिली हैं। यहाँ जो चित्र है वो डायनासोर के कपाल का है, कपाल यानी खोपड़ी का चित्र है और इसको अपन राजा सोरस के नाम से जानते हैं।
और यहाँ कुछ बातें नीचे बताई गई हैं कि विभिन्न प्रकार के जीवाश्म हैं, विभिन्न आविर्भाव तथा परिरक्षित विस्तृत अवस्थाओं को देखिए। डायनासोर का कपाल जीवाश्म जो दिखाया गया है कुछ वर्ष पूर्व नर्मदा घाटी में पाया गया था। यानी कि ये जो जीवाश्म हमें प्राप्त हुआ है डायनासोर के कपाल का, ये नर्मदा घाटी में इसका जीवाश्म मिला था। तो यहाँ पर कुछ जीवाश्मों के एग्जाम्पल और चित्र दिए गए हैं। अब हम इसकी परिभाषा को समझते हैं। यहाँ से आपको अंडरलाइन करना है। सामान्यतः जीव की मृत्यु के बाद उसके शरीर, जीव के मरने के बाद में उसके शरीर का अपघटन हो जाता है, यानी कि उसका शरीर जो है वो धीरे धीरे अपमार्जकों के द्वारा या अपघटकों के द्वारा, अपमार्जक या अपघटक कौन से? छोटे जीवाणु हैं, कवक हैं, वो अपघटक का काम करते हैं और जो भी जीव जंतु है जिसकी मृत्यु हुई है उसको सड़ा गला करके वापस मिट्टी में मिला देते हैं तथा वह समाप्त हो जाता है। परंतु कभी-कभी जीव अथवा उसके कुछ भाग ऐसे वातावरण में चले जाते हैं जिसके कारण उनका अपघटन पूरी तरह से नहीं हो पाता है। कभी-कभी क्या होगा, जीव ऐसे वातावरण में चले जाएंगे मिट्टी के अंदर जहां पर उनका अपघटन नहीं होगा। उदाहरण के लिए देखिएगा, यदि कोई मृत कीट, कोई कीट है वो मर गया है, गर्म मिट्टी में सूख कर कठोर हो जाए तथा उसमें कीट के शरीर की छाप सुरक्षित रह जाए, उस मिट्टी के ऊपर उस कीट की छाप छप जाती है। जीव के इस प्रकार के परिरक्षित अवशेष जीवाश्म कहलाते हैं। तो इसे क्या कहते हैं अपन? जीवाश्म कहते हैं। तो एक कीट के उदाहरण से इसकी परिभाषा को समझाया गया है। ये तो बात हुई जीवाश्म की कि जीवाश्म क्या है। अब हम देखते हैं कि हम ये कैसे जान पाते हैं कि जीवाश्म कितने पुराने हैं। ये हमें कैसे पता चलेगा कि जीवाश्म कितने साल पुराने हैं? इस बात के आकलन के दो घटक हैं। कितने घटक हैं? दो तरीके हैं, दो विधियां हैं जीवाश्म की आयु ज्ञात करने की। एक तो है सापेक्ष विधि। पहली विधि कौन सी है? सापेक्ष विधि, जिससे जीवाश्म की आयु का निर्धारण किया जा सकता है। यदि हम किसी स्थान की खुदाई करते हैं और एक गहराई तक खोदने के बाद हमें जीवाश्म मिलने प्रारंभ हो जाते हैं, तब ऐसी स्थिति में यह सोचना तर्कसंगत है कि पृथ्वी की सतह के निकट वाले जीवाश्म गहरे स्तर पर पाए जाने वाले जीवाश्म की अपेक्षा अधिक नए हैं। यानी जैसे मान लीजिए मिट्टी की परत है, उसमें अपन खोदते हैं ऊपर से नीचे की ओर, तो यहाँ मान लीजिए कुछ जीव जंतुओं के टुकड़े या अवशेष मिलते हैं, जीवाश्म हमें मिलते हैं, और नीचे पर और जाएं गहराई में, वहां भी हमें कुछ जीवाश्म मिलते हैं। तो ये तो स्वाभाविक है कि ऊपर वाले जो जीवाश्म हैं वो बाद के हैं, यानी कि नए हैं, और नीचे वाले जीवाश्म हैं ये पुराने हैं, इनकी आयु ज्यादा है। ठीक है, ये तो ही सापेक्ष विधि। दूसरी जो विधि है उसका नाम है फोसिल डेंटिंग विधि। फोसिल्स यानी कि जीवाश्म, फोसिल्स अंग्रेजी का शब्द है, फोसिल क्या है, जीवाश्म होता है। डेटिंग यानी कि आयु, उनका आयु का निर्धारण जो है, उनकी जो तारीख है, डेट है, उसका निर्धारण अपन इस विधि से करते हैं, जिसमें जीवाश्म में पाए जाने वाले किसी एक तत्व है, देखो क्योंकि वो एक पहले सजीव था और सजीव के अंदर जो तत्व है, जैसे मान लीजिए कार्बन पाया जाता है, हमारे शरीर के अंदर भी कार्बन है, ठीक है, तो मान लीजिए अपन ने कार्बन ले लिया तत्व है, तो कार्बन के समस्थानिक हैं अलग अलग, तो वो जो कार्बन के समस्थानिक हैं उनके अनुपात के आधार पर जीवाश्म का समय निर्धारण किया जा सकता है। अगर कार्बन तत्व लेंगे तो उसको कहेंगे कार्बन डेंटिंग, फोसिल डेंटिंग विधि, ठीक है। तो अपन कोई भी एक तत्व ले सकते हैं और यह जानना रोचक होगा कि यह विधि किस प्रकार करती है, किस प्रकार से इसको समझ, समझा जाता है। तो ये उच्च कक्षाओं में आप पढ़ोगे कि फोसिल डेंटिंग विधि किस प्रकार से काम करती है। अब यहाँ पर अपन एक जीवाश्म एक के बाद एक परत कैसे बनाते हैं, जैसा कि अभी सापेक्ष विधि में अपने पढ़ा था, कुछ जीवाश्म के अवशेष नीचे दबे हुए हैं, फिर उनके ऊपर और दूसरे प्रकार के जीवाश्म हैं, उनके ऊपर और जीवाश्म है। तो पृथ्वी के अंदर जो अलग अलग परत हैं, वो परत के अंदर जीवाश्म किस प्रकार से पाए जाते हैं, तो इसको एक उदाहरण से अपन समझते हैं। आइए 10 करोड़ साल पहले यानी कि 100 मिलियन वर्ष पहले से प्रारंभ करते हैं। मान लीजिए 100 मिलियन वर्ष पहले की बात है, समुद्र तल पर कुछ अकशेरुकी जीवों की मृत्यु मृत्यु हो जाती है। यहाँ समुद्र के पेंदे में तल में नीचे यहाँ कुछ अकशेरुकी जंतु, ये देखो चित्र में दिखाई दे रहा है, ये मर गए, ठीक है, तथा वे रेत में दब जाते हैं और वो रेत में दब गए। धीरे धीरे और अधिक रेत एकत्रित होती जाती है तथा अधिक दाब के कारण चट्टान बन जाती है। क्या बन जाएगी? वहां चट्टान बन जाएगी। कुछ मिलियन वर्षों बाद क्षेत्र में रहने वाले डायनासोर मर जाते हैं। वहां मान लीजिए डायनासोर भी पाए जाते हैं उस क्षेत्र में, और डायनासोर भी मर गया, ठीक है, अपनी आयु निश्चित होने के बाद में इनकी मृत्यु हो जाती है या किसी दुर्घटना से भी इनकी मृत्यु हो सकती है, तथा इनका शरीर भी मिट्टी में दब जाता है। जीवाश्म यानी कि जो डायनासोर थे उनका शरीर भी मिट्टी में दब गया। यह मिट्टी भी दबकर चट्टान बन जाती है और पहले वाले अकशेरुकी जीवाश्म वाली मिट्टी के ऊपर बनती है। देखो ये तो थी अकशेरुकी वाली, ठीक है, चट्टान जंतुओं की, और उसके ऊपर डायनासोर जो ये डायनासोर था ये मर गया, ये भी नीचे मिट्टी में दब गया, तो नीचे वाले तो अकशेरुकी जीवों की जीवाश्म की पट्टी हो गई और ये ऊपर वाली जो है डायनासोर वाली, इसमें अवशेष पाए जाते हैं, ठीक है, इसके ऊपर और परत बन जाती है। फिर अपन बात करते हैं, फिर इसके कुछ और मिलियन वर्ष बाद इस क्षेत्र में घोड़े के समान यानी कि घोड़े का जैसा कोई जंतु है, कुछ जीवों के जीवाश्म चट्टानों में दब जाते हैं।
और इसके काफी समय उपरांत मृदा अपरदन, मृदा का अपरदन होता है, मिट्टी कट जाती है। मान लीजिए जल प्रवाह यानी कि भारी बरसात के कारण वहां की मिट्टी कटेगी के कारण कुछ चट्टानें फट जाती हैं और घोड़े के समान जीवाश्म प्रकट होते हैं। देखिएगा इस चित्र में, लास्ट चित्र में नीचे नीचे तो अकशेरुकियों जो जंतु थे उनका जीवाश्म है, उसके ऊपर डायनासोर के जीवाश्म है और उनके ऊपर फिर ये घोड़े जैसा कोई प्राणी था उसके जीवाश्म है। और यहाँ ऊपर धूप पेड़ जो घास उगी हुई है, यहाँ भारी बारिश के कारण मिट्टी का कटाव होता है, चट्टानें कटती हैं, चट्टानें कटती हैं तो यहाँ जीवाश्म मिल दिखाई देते हैं। और फिर अपन धीरे धीरे यहाँ इनकी और खुदाई करते हैं, आगे मिट्टी को खोदते हैं, चट्टानों को खोदते हैं तो हमें और भी जीवाश्म प्राप्त होते हैं। जैसे जैसे हम गहरी खुदाई करते जाते हैं वैसे वैसे पुराने और पुराने जीवाश्म प्राप्त होते जाते हैं। तो ये था जीवाश्म के बारे में, जीवाश्म क्या है, कौन कौन से जीवाश्म पाए गए हैं और जीवाश्म की आयु ज्ञात करने के दो तरीके, जो सापेक्ष विधि है दूसरी फॉसिल डेटिंग विधि है, इनके बारे में समझा। और जीवाश्म का निर्माण कैसे होता है, एक के बाद एक परत के अंदर जीवाश्म कैसे बनते हैं, इसके बारे में हमने इस वीडियो में जानकारी प्राप्त की। विकास से संबंधित ही अगला जो पॉइंट होगा इसी विकास और वर्गीकरण से संबंधित, वो हम अगले वीडियो में समझेंगे कि विकास के चरण क्या-क्या है, विकास की स्टेप कौन-कौन सी है, कि जीवों का विकास किस प्रकार से हुआ है। धन्यवाद।